बिल्ली एक मांसाहारी स्तनधारी जानवर है। इसकी सुनने और सूंघने की शक्ति प्रखर है और यह कम रोशनी, यहाँ तक कि रात में भी देख सकती हैं। लगभग 9500 वर्षों से बिल्ली मनुष्य के साथी के रूप में है। प्राकृतिक रूप से इनका जीवन काल लगभग 15 वर्षों का होता है। बिल्लियों का मजबूत और लचीला शरीर, तेज अभिक्रियाएं, संकुचन योग्य पंजे और छोटे शिकार को मारने के लिए रूपांतरित दांत होते हैं। बिल्ली गुप्तांगों की संध्यादार और मांसाहार जगत में खास जगह होती है। बिल्लियां मानव कानों के लिए बहुत ही मध्यम और बहुत ही तीव्र आवाज़ों, जैसे कि चूहों वगैरह की, को आराम से सुन सकती हैं। ये करीब करीब घने अंधेरों में भी देख सकती हैं। बाकी स्तनधारियों की तरह इनकी रंग दृष्टि मनुष्य से काफी कमजोर है, जबकि इनकी सूंघने की ताकत और ज्यादा मजबूत होती है। एकांत में शिकारी करने वाली जानवर होने के बावजूद बिल्लियां सामाजिक जानवर भी हैं। इनके आपसी संचार का साधन अलग अलग तरहों की आवाज़ें, म्याऊं म्याऊं करना, घूर घूर करना, फुंकारता, बड़बड़ाना वगैरह, रासायनिक तत्व, फेरोमोन और बिल्ली विशेष शारीरिक भाषा के प्रकार हैं। क्योंकि बिल्लियां प्राचीन मिस्र में पूजनीय जानवर थीं, ये वहां ही पालतू बनाई गई थीं, लेकिन पालतू बनाने के कुछ संकेत पहले घटे नवपाषाण युग में भी मिलते हैं। 2007 की एक आनुवांशिक जांच पड़ताल ने खुलासा किया है कि सभी पालतू बिल्लियां मध्य पूर्व इलाके, लगभग 8000 ईसा पूर्व की पांच मादा अफ्रीकी जंगली बिल्लियों फेलिस सिल्वेस्ट्रिस लिबिका के वंश में से आई हैं। बिल्लियां दुनिया की सबसे मशहूर पालतू जानवर हैं और जहां भी इंसान रहते हैं, वहां ही पाई जाती हैं। पालतू बिल्ली और उसकी सबसे करीबी जंगली पूर्वज दोनों ही द्विगुणसूत्रिक डिप्लॉइड जानवर हैं, जिनमें 38 गुणसूत्र क्रोमोसोम और लगभग 20,000 जीन होते हैं। बिल्लियों के तकरीबन 250 आनुवंशिक रोग पहचाने जा चुके हैं, जिनमें से काफी मानवीय जन्मजात गड़बड़ों के समान हैं। इस स्तनधारी जीवों की चयापचय की समानता को नजर रखते हुए बिल्लियों के कई रोग उन आनुवंशिक परीक्षणों के साथ जांचे जाते हैं जो शुरुआत में मनुष्य के लिए बनाए गए थे, और इसी तरह मनुष्य के कई रोगों की जांच पड़ताल के लिए बिल्लियों को जीवनमूनों के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। यूरोप और उत्तरी अमेरिका में बिल्लियां आम पालतू जानवर हैं और दुनिया भर में इनकी कुल गिनती 50 करोड़ से ज्यादा है। बिल्ली पालन ज्यादातर स्त्रियों के साथ जोड़ा जाता है, लेकिन 2007 की गैलप वोट ने संकेत दिया है कि मर्द और औरत की बिल्ली रखने की संभावनाएं एक जैसी है। सभी ज्ञात इतिहास में बिल्लियों को पालने का मकसद यह था कि वे चूहे खाती हैं और इस तरह अनाज को इस नुकसान से सुरक्षित रखा जा सकता है। प्राचीन मिस्री लोग बिल्लियों की पूजा भी करते थे और उनकी लाशों को सुरक्षित करते थे ताकि उन्हें हमेशा के लिए मुक्ति मिल सके। प्राचीन मिस्री देवी बास्त बिल्ली का रूप धारण करती। आज के दौर में बिल्लियां पालतू जानवरों के तौर पर पाली जाती हैं। इसके अलावा भी बिल्ली इंसानी आबादियों में पाई जाती है। विकसित देशों में बिल्लियों को पालतू जानवरों के तौर पर पालने का रिवाज बहुत ज्यादा है और उनके लिए विशेष खुराक तैयार करने के कारोबार को एक बड़ा उद्योग की हैसियत प्राप्त है।
मानव घरों में पाई जाने वाली बिल्ली को मारवाड़ी भाषा में मिनकी तथा जंगली बिल्ली को बलारा कहा जाता है। मांसाहार ही बीमारियों की वजह नहीं, पालतू जानवर भी खतरनाक बीमारियाँ दे सकते हैं। उदाहरण, चीन के वुहान से फैले कोरोना वायरस की शुरुआती रिपोर्ट्स में साफ है कि ये वायरस एग्जोटिक जानवरों जैसे चमगादड़, सांप को खाने के कारण इंसानों में आया। इसके बाद से रेड मीट और खासकर अधपके मांस से दूरी बरतने की बात हो रही है। मांस खाने की वजह से पहले भी कई बीमारियाँ फैलती रही हैं, जैसे मैड काऊ से लेकर बर्ड फ्लू और स्वाइन फ्लू तक। इस वजह से एक्सपर्ट्स एग्जोटिक माने वाले जानवरों को न खाने की सलाह दे रहे हैं। बिल्ली एक मांसाहारी स्तनधारी जानवर है। इसकी सुनने और सूंघने की शक्ति प्रखर है और यह कम रोशनी, यहाँ तक कि रात में भी देख सकती है। लगभग 9500 वर्षों से बिल्ली मनुष्य के साथी के रूप में है। प्राकृतिक रूप से इनका जीवन काल लगभग 15 वर्षों का होता है। बिल्ली एक मांसाहारी स्तनधारी जानवर है। इसकी सुनने और सूंघने की शक्ति प्रखर है और यह कम रोशनी, यहाँ तक कि रात में भी देख सकती हैं। लगभग 9500 वर्षों से बिल्ली मनुष्य के साथी के रूप में है। प्राकृतिक रूप से इनका जीवन काल लगभग 15 वर्षों का होता है। हम में से ऐसे कई लोग होंगे जो शौकिया तौर पर घरों में बिल्लियाँ पालते हैं। बिल्लियाँ इंसान को किसी तरह का कोई नुकसान नहीं पहुंचाती हैं, लेकिन हाल ही में हुए एक शोध ने बिल्लियों को लेकर एक अलग तरह का खुलासा किया है। इस शोध के मुताबिक बिल्लियों से फैलने वाला एक परजीवी इंसानों में कई खतरनाक बीमारियों का कारण का बन रहा। किसी खास रिश्तेदार या मित्र से मुलाकात संभव होती है। बिल्ली को इस तरह देखने पर कोई अच्छी खबर सुनने को मिलने की उम्मीद रहती है। किसी भी शुभ मुहूर्त में बिल्ली जेर को घर में स्थापित किया जा सकता है, क्योंकि बिल्ली के जेर बहुत शुभ मानी जाती है। अगर कोई व्यक्ति अपनी तिजोरी में बिल्ली की जेर को रख लेता है तो ऐसा माना जाता है कि इसके प्रभाव के कारण उस व्यक्ति के धन में कोई कमी नहीं होती है। बिल्लियों से बात करने और उनके साथ खेलने से ब्लड प्रेशर कम हो जाता है। यानी कि अगर आप हाई ब्लड प्रेशर जैसी समस्या से जूझ रहे हैं तो बिल्लियों से बेहतर आपका कोई साथी हो ही नहीं सकता। बच्चों के लिए स्वास्थ्यप्रद होती हैं बिल्लियाँ। ये कम प्रदूषण फैलाती हैं, जिसकी वजह से एलर्जी जैसी समस्याएँ नहीं फैलती। इसका मतलब होता है कि आपका सही समय आने वाला है और उसके लिए आपको थोड़ी और मेहनत करनी पड़ेगी। छात्रों के लिए ऐसा सपना देखने का मतलब है कि वह किसी प्रतियोगिता में जीत सकते हैं। यानी बिल्ली जब हाई फ्रीक्वेंसी में आवाज़ निकालती है तो आपको किसी बच्चे के रोने का आभास होता है। भूख लगने पर वो ऐसी आवाज़ निकाल सकती है ताकि आप उसे खाना खिलाएँ। आपको लगता है कि मीट और अंडे आपके लिए काफ़ी फायदेमंद है तो बिल्लियों के लिए भी फायदेमंद होगा। मादा बिल्लियों अथवा गर्भधारण योग्य बिल्लियों को समयानुकूल पॉलीएस्ट्रॉस होते ही हैं। इसका अभिप्राय यह है कि वे प्रत्येक सात से दस दिन से लेकर प्रजनन होने तक हीट चक्र से प्रभावित रहती हैं। मादा बिल्लियों में होने वाला हीट चक्र मौसम पर निर्भर करता है।
शुरुआत में उनका हीट चक्र जनवरी तथा सितंबर माह के दौरान रहता है। यह काल दिन की रोशनी की अवधि, अन्य बिल्लियों की उपस्थिति तथा वातावरण के कारण तापमान से भी प्रभावित होता है। घर के अंदर एवं कृत्रिम प्रकाश में रहने वाली बिल्लियाँ के लिए यह चक्र पूरे वर्ष बना रहता है। अपेक्षित स्थितियाँ अनुकूल होने तथा दिन के दौरान 12 घंटे प्रकाश होने पर मादा बिल्ली का एस्ट्रस एस्ट्रस चक्र प्रारंभ होता है तथा ऐसा होने पर उनका हार्मोनल सिस्टम अपनी प्रक्रिया प्रारंभ कर देता है। इसके पश्चात प्रत्येक सात से दस दिनों में बिल्लियाँ हीटग्रस्त रहती हैं। ऐसा दिन के प्रकाश की अवधि कम होने तक चलता है। एनेस्ट्रस सैड फेस एनेस्ट्रस सामान्यतः यह शीतकाल में तब होता है जब दिन छोटे होते हैं। इस काल के दौरान मादा बिल्ली किसी प्रकार से हीट महसूस नहीं करती है तथा इस अवधि के दौरान बिल्लियों को विपरीत लिंग वाली बिल्लियों के प्रति किसी प्रकार का रुझान भी नहीं होता है। प्रोएस्ट्रस प्रोएस्ट्रस इसका क्रम प्रारंभ होने पर प्रोएस्ट्रस प्रोएस्ट्रस की स्थिति एक अथवा दो दिन तक बनी रहती है अथवा कभी कभार यह कुछ घंटों के लिए होती है। आपने इस बात पर ध्यान दिया होगा कि मादा बिल्लियाँ इस स्थिति के दौरान कई आवाजें निकालती हैं क्योंकि उन्हें नर बिल्ली की आवश्यकता होती है। तथापि वे नर बिल्लियों को अपने निकट नहीं आने देती हैं। इसके अलावा आपने यह देखा होगा कि वे जमीन पर लोट लगाती हैं अथवा स्वयं को वस्तुओं अथवा व्यक्तियों से रगड़ती हैं। मादा बिल्लियों को प्रोएस्ट्रस प्रोएस्ट्रस की इस अवधि के दौरान मादा कुत्तों की भांति रक्तस्राव नहीं होता है। एस्ट्रस एस्ट्रस यह स्थिति लगभग एक सप्ताह तक चलती है तथा इसके दौरान गर्भधारण योग्य बिल्ली बिल्कुल वैसा ही व्यवहार करती है जैसा प्रोएस्ट्रस प्रोएस्ट्रस की स्थिति के दौरान करती है। मादा बिल्ली बार बार मूत्र त्याग भी करती है तथा अपना सिर और आगे की टांगें जमीन की ओर झुकाते हुए और अपना पिछला हिस्सा ऊपर उठाकर प्रसव जैसी स्थिति का आभास भी देती है। नर बिल्ली अथवा बिल्लियाँ इस स्थिति में उससे समागम करते हैं। समागम एक मिनट से कम अर्थात कुछ सेकंड की अवधि का ही होता है। इस प्रकार यह संभावना होती है कि बिल्ली के किसी बच्चे के पिता एक से अधिक होते हों। इस तथ्य को सुपरफिकंडेशन के रूप में जाना जाता है। इंटरेस्ट्रस स्टेज गर्भ धारण के लिए तैयार बिल्ली का यदि समागम नहीं हो पाता है अथवा पिछली स्थिति के अनुसार प्रजनन नहीं हो पाया था तो वह इंटरफॉलिकुलर अथवा इंटरस्ट्रॉस स्थिति इंटरफॉलिकुलर इंटरेस्ट्रस स्टेज में आ जाती है जो लगभग एक सप्ताह तक रहती है। इस काल के दौरान बिल्ली की ओर से पुनः प्रजनन संकेत नहीं दिए जाते। ऐसी स्थिति में आने पर गर्भ धारण के लिए तैयार बिल्ली प्रोएस्ट्रस तथा एस्ट्रस के क्रम में फिर से लौट जाती है। डॉयस्ट्रस डॉयस्ट्रस डीस्ट्रस की स्थिति पाँच से सात सप्ताह की होती है। यह स्थिति तब उत्पन्न होती है जब बिल्ली का अंडोत्सर्ग हुआ हो और उसका समागम भी हुआ हो परंतु वह गर्भवती न हुई हो। ऐसे काल के दौरान गर्भधारण के लिए तैयार बिल्ली प्रजनन जैसे संकेत सूचक क्रियाकलाप स्पष्ट न होते हुए भी गर्भवती जैसी दिखाई दे सकती है।
गर्भवती बिल्लियों के गर्भकाल की अवधि लगभग तिरसठ दिन होती।
है।
सामान्यतः बिल्लियाँ छह से नौ माह की आयु में यौवन प्राप्त कर लेती हैं, परंतु कुछ बिल्लियों का समागम क्रम पाँच माह की आयु से ही प्रारंभ हो जाता है तथा वे इसी आयु में गर्भवती हो जाती हैं। यदि आप नहीं चाहते कि आपकी बिल्ली प्रजनन करे तो गर्भधारण एवं बिल्ली में उत्पन्न होने वाले हीट के लक्षणों से बचने के लिए उसका बांध्यकरण करवाया जा सकता है। हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करें, क्योंकि इससे औरों को भी सूचित करने में मदद मिलेगी। एक यौन रूप से स्वस्थ बिल्ली पाँच एक बटा दो से बारह साल की उम्र में यौन परिपक्व हो जाती है और ये निर्भर करता है कि उसे कितना खाना मिलता है और दिन की लंबाई पर। एक जंगली बिल्ली से अलग जिसे खाने के लिए लड़ना पड़ता है और सर्दियों के छोटे दिन अनुभव करने पड़ते हैं, एक घरेलू बिल्ली के पास पर्याप्त मात्रा में खाना और कृत्रिम रोशनी की सुविधा होती है। इसका मतलब है कि जहां जंगली बिल्लियों का प्रजनन का एक समय होता है, उनके बच्चे वसंत और शुरुआती पतझड़ में पैदा होते हैं, वहीं आपकी घरेलू बिल्ली कभी भी यौन उत्तेजित हो सकती है और शायद हर तीन से चार हफ्ते में होगी भी। अगर आप उसका कारण नहीं जानते हैं तो यौन उत्तेजित होने पर एक बिल्ली का व्यवहार चिंताजनक हो सकता है, पर ये तरीके आपको यह निर्धारित करने में मदद करेंगे कि कहीं आपकी बिल्ली यौन उत्तेजित तो नहीं है। आवाज़ के लिए सुने, यौन उत्तेजित होने का दूसरा मतलब है आवाज़ लगाना। ऐसा इसलिए क्योंकि बिल्ली बहुत ज़्यादा आवाज़ करने लगती है और अक्सर पूरे घर में रोती हुई या आवाज़ लगाती हुई घूमती रहती है। यह एक दर्दनाक और व्यथित रोने की आवाज़ की तरह लग सकती है और इतनी तेज़ और निरंतर हो सकती है कि आप रात भर सो न पाए। अगर आपकी बिल्ली स्वभाव से ही बातूनी है तो जरूरी नहीं है कि उसका आवाज़ लगाना उसके यौन उत्तेजित होने का संकेत हो। जब एक बिल्ली आवाज़ लगाती है तो उसकी आवाज़ आमतौर पर ज़्यादा तेज़ और ज़्यादा निरंतर हो जाती है और नीचे दिए गए अन्य व्यवहारों के साथ होती है। बेचैन व्यवहार और एक जगह पर न टिक पाना बिल्ली के यौन उत्तेजित होने का लक्षण है। यह बेचैनी ज़्यादातर आवाज़ लगाने के समय ही होती है। एक यौन उत्तेजित बिल्ली अक्सर ज़्यादा प्यार करने लगती है। अगर आपकी बिल्ली स्वभाव से रूखी है तो अक्सर यह बदल जाएगा जब वह यौन उत्तेजित होगी। यौन उत्तेजित होने पर आपकी बिल्ली आपकी एड़ियों से इतनी जिद्दी तरीके से रगड़ेगी कि चलते वक्त आपके गिरने का कारण बन सकती है। यह व्यवहार उसके टोडी और गाल, जहां उसकी सुगंध ग्रंथि होती है, फर्नीचर से रगड़ने में भी झलकेगा, खासकर आने और जाने की जगहों जैसे कि दरवाजे के फ्रेम पर। यौन उत्तेजित होने पर बिल्ली की सुगंध बड़ी आसानी से बदल जाती है और वह इसे बड़ी खुशी से फैलाती हुई ये जताती है कि वो यौन संबंध के लिए तैयार है। अक्सर एक संकेत जो एक यौन संबंध बनाने को तैयार बिल्ली का होता है वह है उसका अपनी पूंछ हटाने की प्रतिक्रिया। इसका आसान सा मतलब यह है कि जब आप उसकी निचली कमर, खासकर उसकी श्रोणी और पूंछ का तल रगड़ते हैं तो वह अपना निचला हिस्सा हवा में उठा लेती है और अपनी पूंछ को एक तरफ कर लेती है। यह प्रतिक्रिया उसका तरीका है एक बिल्ले को उसकी योनि तक आसानी से पहुंचने के लिए ताकि वो यौन संबंध बना सके। व्यवहार में बिल्ली अपना आगे का हिस्सा जमीन से चिपका लेती है और पिछला हिस्सा हवा में, और फिर इस मुद्रा में फर्श पर रेंगती है।
यौन उत्तेजना में कुछ बिल्लियाँ फर्श पर चारों तरफ़ पलटेंगी और साथ में रोने वाली आवाज़ निकालेगी। यह समझने वाली बात है कि अगर आपको नहीं पता कि यह व्यवहार सामान्य है तो यह चिंताजनक लग सकता है और यह एक आम कारण है पशु चिकित्सक को घबराई हुई कॉल करने का। हालाँकि यह इस बात का संकेत नहीं है कि आपकी जब एक बिल्ली यौन उत्तेजित होती है तो उसकी योनि का सूज जाना स्वाभाविक है।
बिल्ली दर्द में है।
यह हल्की सूजन परेशान करती है और संभावित है कि आपकी बिल्ली काफ़ी समय उस हिस्से को धोने में लगाए। एक आम निरीक्षक के देखने के लिए यह सूजन काफ़ी छोटी है तो शारीरिक रूप से बदलाव देखने की उम्मीद न रखें। बिल्लियाँ बहुयौन उत्तेजित होती है, यानी कि वह एक साल में कई बार यौन उत्तेजित होती है। यह कुत्तों से अलग है जो कि द्वियौन उत्तेजना चक्र का अनुभव करते हैं, एक साल में केवल दो बार यौन उत्तेजित। यौन उत्तेजना के दौरान आपकी बिल्ली की कोख फूल जाएगी क्योंकि अपेक्षित गर्भावस्था के लिए उसमें रक्त संचार बढ़ जाएगा। हालाँकि आप इसे देख नहीं पाएँगे क्योंकि इस प्रक्रिया के कोई बाहरी लक्षण नहीं होते। जंगली बिल्लियों का प्रजनन समय वसंत और ग्रीष्म ऋतु के अंतिम समय में होता है। इसका मतलब बिल्ली के बच्चे कड़ाके की ठंड में होते हैं जब उनके बचने की संभावना कम हो जाती है। कृत्रिम रोशनी की वजह से पालतू बिल्ली मूर्ख बन जाती है और वह सोचती है कि अभी ठंड का मौसम नहीं है। और इस तरह अगर आपकी बिल्ली।